हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert 666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, आज हम CANDLE WAX READING करने जा रहे हैं और मैं देखने वाली हूँ कि आपके partner इन दिनों आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, ठीक है। तो ये एक जनरल इंट्यूटिव रीडिंग है और आज आप जानते हैं कि फुल मून है, शरद पूर्णिमा है, ठीक है। और इस टाइम देखते हैं कि आपके इमोशंस कैसे हैं, आपके partner इन दिनों सोच क्या रहे हैं, ठीक है, और आगे आपकी इस रिश्ते का फ्यूचर क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये सारी बातें आज करने वाली हूँ। यस, आपको पूरी रीडिंग ज़रूर देखनी है और कुछ भी समझ आता है, कुछ भी रेजोनेट करता है तो आपको कमेंट सेक्शन में कुछ भी बताना है मुझे, ठीक है। अपने partner के बारे में, अपने इमोशंस के बारे में, ठीक है, आप चाहते क्या हो ये बताना है, ठीक है। और इसके अलावा आप चैनल को subscribe कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा फेसबुक और इंस्टाग्राम पे मैं आप, आपको मैं मिल जाऊँगी, ठीक है, वहाँ भी मुझे फॉलो कर लीजिए, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग, ओके। सबसे पहले मैं चाहूँगी आप अपने इष्ट देव, गुरुदेव, जिनको भी आप मानते हैं उनका नाम लीजिए और फिर थ्री टाइम्स अपने partner का ध्यान कीजिए। ओके, स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस, यूनिवर्स हमें गाइड करें, एंजल्स हमें बताने की कोशिश करें। सबसे पहले एनर्जीज देखेंगे, उसके बाद बहुत सारी बातें मैं आपके partner के बारे में बताने वाली हूँ। तो देखिए, सबसे पहले इनकी एनर्जीज़ क्या हैं, ये अपने आप को कंट्रोल क्या कर रहे हैं, ठीक है। अभी इन दिनों क्या है करंट सिचुएशन, अगर मैं कहूँ तो डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि ये किसी बात का पीसफुल सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करें, ठीक है। इनको लगता है कि आपके इनके बीच में कोई ना कोई भाग्य जुड़ा हुआ है या फिर डेस्टाइन कनेक्शन है, कुछ ना कुछ भाग्य का पर्पज़ है या फिर कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन सोच रहा है आपके साथ, ठीक है। इस तरह से आपके partner इन आपके बारे में या करंट सिचुएशन में सोच रहे हैं कि आपसे कुछ ना कुछ तो है, यानी कि पास्ट लाइफ कनेक्शन है या फिर कुछ ना कुछ कनेक्टिविटी है, जिससे जिस तरह से आपके बारे में सोचते हैं और किसी के बारे में नहीं सोचते, कुछ अलग सी कनेक्टिविटी फील होती है। इसके अलावा मुझे अभी ये भी दिखाई दे रहा है कि ये इंसान जो है आपसे इक्वल गिव एंड टेक करने की कोशिश कर रहे हैं और चाहते हैं कि आपका जो भी मैटर, यानी कि जो भी मैटर चल रहा है आप दोनों के बीच में, उसमें करंट सिचुएशन में ये कोई पीसफुल समाधान खोज लें, किसी बात का समाधान ढूँढने की कोशिश करें, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है, क्योंकि आपकी पार्टनरशिप को, आपकी फ्रेंडशिप को भुला नहीं पा रहे, ठीक है। कहीं ना कहीं आपके रिसेंट पास्ट में मुझे ऐसा लगता है कि आपके बीच में, दोनों में के बीच में कुछ ना कुछ, मतलब जैसे कहते हैं ना, अनकही बातें, कुछ सीक्रेट, ट्रस्ट इश्यूज़ ये दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अब जो है सिचुएशन थोड़ी बदलती हुई नज़र आ रही है और ये चाहते हैं कि जिस वजह से आप दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है उसकी कोई वजह आपको पता चले और उसका कोई बीच का सॉल्यूशन निकाल लिया जाए, ठीक है। इस तरह से तो ये बहुत इंट्यूटिव होते जा रहे हैं और इनको यही लगता है बार बार कि आपसे कोई ना कोई संबंध ऐसा है जो कि छूटे नहीं छूटता और यानी भुला ही नहीं भूलता, ठीक है। यानी कि ऐसा कुछ कनेक्शन है जो कि ये वाकई में अगर छोड़ना भी नहीं चाहें तो भी नहीं छोड़ सकते, ठीक है।
देखिए इनकी अगर मैं कहूँ कि इनकी क्या सिचुएशन है, मुझे इनकी तरफ से सिचुएशन ये लग रही है कि ये अपने आप को कंट्रोल किया कर रहे हैं, ठीक है? क्योंकि यहाँ पे थर्ड पर्सन कोई ना कोई दिखाई दे रहा है। ये इमोशनली, मेंटली, फिजिकली किसी के कंट्रोल से बाहर आ रहे हैं, ये भी मैं देख पा रही हूँ, ठीक है? ये अपने आप को कंट्रोल से बाहर निकालना चाहते हैं क्योंकि ये चाहते हैं कि आपके लिए अपने आप को रेडी करें, क्योंकि ये अभी तक रेस्ट्रिक्शन में थे या किसी के दबाव में थे। लेकिन आप जैसे कहते हैं ना कि ये चाहे मैरिड हैं चाहे अनमेरिड, दोनों बा दोनों बातें हो सकती है आप दोनों के लिए, ठीक है? आप मैरिड हैं, ये भी मैरिड हैं, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है? और आप दोनों में से कोई एक मैरिड है, ऐसा भी मुझे यहाँ पे बहुत से लोगों के लिए दिखाई दे रहा है। तो ये जो है अपने आप को कंट्रोल कर रहे थे, लेकिन अब जो है कहीं ना कहीं ये डर से बाहर निकल रहे हैं। कुछ कंप्लीशन इनके मतलब अजीब सी फीलिंग्स, अजीब सी कंप्लीशन इनके इनके नेचर में, इनके इमोशंस में दिखाई दे रही है। जैसे कि मैंने बताया कि आज फुल मून है तो बहुत सारे इमोशंस जो है हाई रहेंगे इनके, ठीक है? तो एक इमोशंस में एक जैसे कहते हैं डर की भावना कम होती जा रही है और ये डर से बाहर निकल के कुछ इमोशनली आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हुए नजर आ रहे हैं। एक्चुअली इंसान आपके लिए कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, ठीक है? यहाँ पे ये कैसा सोचते हैं आपके बारे में, आपको लेकर क्या सोचते हैं, आपके रिश्ते में आजकल क्या सोच रहे हैं, तो ऐसा इनको लगता है कि आपके जैसा मतलब और कोई नहीं हो सकता, क्योंकि आप इनकी परिस्थितियों में बिल्कुल फिट बैठते हो, ठीक है? मुझे ऐसा लगता है कि आप बिना किसी डिमांड के इनके साथ रहते हो, कोई डिमांड आपकी नहीं है, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि एक अटैचमेंट आपको भी फील होता है, जिस तरह से इनको फील होता है आपको भी फील होता है। ये ना तो पास्ट की सोच रहे हैं, ना अपने आपके साथ फ्यूचर की देख रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आज की जो एनर्जीज़ है, यानी कि एट प्रेजेंट जो भी जो भी आपके बीच में चल रहा है उसको सही करना चाहते हैं, चीज़ें बहुत अच्छे से करना चाहते हैं, आपके साथ रिलेशनशिप है या जो भी दोस्ती का नाता है वो बहुत अच्छे लेवल पर चलाना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि आपको बहुत जल्दी कॉल या मैसेज करना चाहते हैं। इनकी अगर आपके लिए क्या है फीलिंग्स, तो यहाँ पे ऐसा ही लग रहा है कि बहुत जल्दी ये अप्रोच करेंगे विद इन फिफ्टीन डेज़, ठीक है? अगर आपकी बात नहीं हो रही, लेस कॉन्टैक्ट है, तो विद इन फिफ्टीन डेज़ में ज़रूर बात करेंगे, या फिर किसी के सोशल मीडिया पे इनका कोई ना कोई मैसेज आपके लिए ज़रूर होगा, ठीक है? यहाँ पे देखिए ये चाहते क्या हैं, ये आपके साथ जो खुशियाँ महसूस करते हैं किसी और के साथ महसूस कर ही नहीं सकते इनको लगता है। तो ये आपको एक जैसे कहते हैं ना बहुत बड़ी खुशी मानते हैं अपने जीवन में, एक ऐसा इंसान जिसको जिससे बात करके हीलिंग मिलती है, जिससे बात करके चैन आता है, जिसके जिससे बात करके बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। तो एक तरह से आप एक खुशियों का खजाना हो इनके लिए, और ये चाहते हैं कि आपके साथ जिस जिस तरह भी चले, बाय द बुक चलना चाहते हैं, यानी कि ये रूल रेगुलेशन सोसाइटी की बातों को सोचकर चलना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे third person fourth party situation दिखाई दे रही है, ठीक है? बहुत से लोगों के लिए कोई आप दोनों में से एक मैरिड लग रहा है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है? तो ये सिचुएशन में अपने आप को कंट्रोल तो करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये जैसे कहते हैं ना किसी को आपको खोने से भी डरते हैं। अभी एट प्रेजेंट आपके रिश्ते में क्या सोच रहे हैं, ये डेफिनेटली कोई वादा करना चाहते हैं, क्योंकि इनको जैसे बहुत सारी चीज़ें समझ में आने लगी है आपके रिश्ते में और इनके रिश्ते में, ठीक है? ये कोई आपसे वादा करना चाहते हैं, कोई जो कॉन्फ्लिक्ट है उसका बीच बीच का सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं। आप दोनों के बीच में जिस बात को लेकर कड़वाहट पैदा होती है उसको ये ख़त्म करके आपके साथ कोई सॉल्यूशन चाहते हैं उस बात का। और ये देख रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा जैसे इमोशनली इनके बारे में सोचते हो और जो बातें आपने इनको कही है वो शायद किसी और से इन्होंने कभी सुनी नहीं है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा आपको देख रहे हैं कि आपको इनकी सिचुएशन में बहुत ज़्यादा निराशा हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं आशा है कि ये सब चीज़ें वाकई में बैलेंस हो पाएगी, ठीक है। आपके इनके बीच में रिसेंट पास्ट में कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है जो कि इनको हर्ट कर रहा है, आपके partner को, यानी कि मेरे व्यूअर्स को हर्ट कर रहा है, ठीक है। आपके partner ये बात समझ रहे हैं कि कोई इनकी बात जो है आपको हर्ट कर गई, ठीक है। ये वाइस वर्सा एनर्जीज़ भी हो सकती हैं, लेकिन मोस्टली मुझे यहाँ पे जो व्यूअर्स देख रहे हैं उनकी एनर्जी हर्ट होती हुई नज़र आ रही है, ठीक है। आप हर्ट हो और इस इंसान से कम से कम बात करना चाहते हो, इवन बात हो रही है, मुझे ऐसा बहुत से लोगों के लिए लग रहा है, लेकिन ये इंसान की एनर्जीज़ यही हैं कि ये आपसे आपसे आगे कोई जैसे कहते हैं ना कोई वादा करना चाहते हैं किसी बात का जिससे आप दोनों के बीच में लड़ाई होती है, उसका समाधान निकालना चाहते हैं। ये एक्चुअल में चाहते हैं कि आपके इनके बीच में जो भी स्ट्रगल है वो ख़त्म होकर आपके साथ जीत हासिल करे। ये सक्सेस चाहते हैं आपके साथ रिलेशनशिप में और जैसे कहते हैं ना आपसे ही चाहते हैं कि चुप ना रहें, ठीक है। आप कोई बीच का समाधान ढूंढें, जैसे कोई वाइज डिसीज़न लेता है उस तरह से, ठीक है। आप इनके लिए जो भी डिसीज़न लोगे ये डेफिनेटली एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि ये जो है इनको होपफुल है बहुत ज़्यादा कि आपकी जो भी सिचुएशन चल रही है या जो भी जो भी सर्कमस्टांस चल रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं ये होपफुल हैं कि आगे आपका रिकन्सलेशन, आपका रीयूनियन ज़रूर होगा, ठीक है। इनको एक ऐसी आशा की किरण दिखाई देती है आप में जो कि ये कभी भूल नहीं पाते। जैसे लाइक कि ये जो कनेक्टिविटी आपसे फ़ील करते हैं वो किसी और से फ़ील नहीं करते, तो इनको ये लगता है कि आप एक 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 रोशनी की किरण हो। अगर आपके साथ अगर होप रखी जाए या फिर आशा की जाए तो ये सारी चीज़ें डेफिनेटली आगे वर्कआउट करेगी, ठीक है। इस तरह से इन दिनों क्या सोच रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि थर्ड पार्टी के साथ हैं आपके partner, लेकिन कहीं ना कहीं वैल्यू आपकी ही कर रहे हैं, आपको ही मिस कर रहे हैं और करंट फीलिंग्स में क्या है, ये इक्वल गिव एंड टेक करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा लगता है कि आपके साथ कोई पार्टी या कोई डेट करना चाहते हैं, ऐसा लगता है कि इनको अगेन फील होता है कि कोई ना कोई कनेक्टिविटी है जिसके कारण ये चाहे कंट्रोल करें अपने आप को चाहे नहीं करें, चाहे ये मैरिड हैं चाहे अनमैरिड हैं, आपके साथ रिश्ते को ये भुला ही नहीं पाते। चौबीसों घंटे आप इनके दिमाग में रहते हो, ऐसा इनको फील होने लगा है और ये इस बात को मानने लगे हैं कि आपका इनका कोई ना कोई पर्पज़ है मिलने का, कोई ना कोई जैसे डेस्टाइन कनेक्शन है, कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन या फिर soulmate twin flame. Actually soulmate twin flame की बात मैं नहीं करती हूँ, आप जानते हैं, लेकिन सोलमेट ट्विन फ्लेम होते ज़रूर हैं, ठीक है, लेकिन उनको पहचानना बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसी ही कोई बात आपके साथ ही फील कर रहे हैं कि कोई जर्नी चल रही है या कुछ ऐसा है जो कि कनेक्टिविटी ये फील करते हैं और किसी के साथ ऐसा होते हैं तो ये क्यों नहीं फील होता है इनको, ये फील करते हैं, ठीक है। तो इनका कुछ ना कुछ भाग्य का खेल है, इनको ये फील होने लगा है। ये करंटली क्या सोच रहे हैं, करंटली आपसे बात करना चाहते हैं और बात अगर कम हो रही है तो ये हो सकता है कि आपसे मीटिंग करने की सोच रहे हैं। ये चाहते हैं कि आपके साथ एक बार मीटिंग हो जाए, तो ये ये जो पीसफुल सॉल्यूशन किसी बात का चाहते हैं वो आपको देना चाहते हैं, ठीक है। तो ये एक्चुअल में ये जो है ये भी आप ही की तरह चाहते हैं कि एक पीसफुल वाइज डिसीज़न लिया जाए जिससे कि आपकी स्थिति परिस्थिति में ग्रोथ हो, आगे आप बढ़ें, ठीक है? इस तरह से एनर्जीज आ रही हैं। तो ओवरऑल डेफिनेटली ये कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म करके आपके साथ कोई पीसफुल सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं, किसी बात का समाधान निकालना चाहते हैं। एक्चुअली इंसान बहुत इंडिपेंडेंट और बहुत मतलब माई वे और हाईवे चलने वाले हैं, ठीक है? इन्होंने कभी किसी इंसान की परवाह नहीं की, इन्होंने रिश्तों की इंपॉर्टेंस नहीं दी इन, लेकिन जब से आप इनकी ज़िंदगी में आए हो कुछ अलग सा है, ठीक है? ये कहीं ना कहीं रिश्तों की इंपॉर्टेंस भी समझ रहे हैं और आपने जो जो आप कहते हो वो एक्चुअल में प्रैक्टिकल बातें सही होती हैं, इनको ये फील होता है। यानी कि आपने बहुत कुछ इस इंसान को समझा है और दिखाया है। आगे रास्ता क्या होना चाहिए ये आपने डेफिनेटली इनको कुछ ना कुछ दिखाया है, जिसके कारण ये एक अलग सी मतलब जैसे कहते हैं ना कि चीज़ों को प्रैक्टिकल वे में देखना शुरू कर रहे हैं और इनको लगता है कि ये जो प्रैक्टिकलिटी है वो बिल्कुल सही है। आप जो कहते हो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा चीज़ें सही होने लगी हैं इनकी आंखों के सामने, ठीक है? तो बहुत सी बातों में ये प्रैक्टिकल सोचने लगे हैं और कहीं ना कहीं इमोशंस आपसे जुड़े हुए हैं। लेकिन वेट अ सेकेंड गाइस, मेरा माइक, तो इमोशंस तो आपसे जुड़े हैं, कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी भी है इनकी, कुछ ना कुछ है पास्ट लाइफ इनको यही लगता है, ठीक है? तो ये इन दिनों क्या सोच रहे हैं, यही बातें सोच रहे हैं कि आपके साथ कोई समाधान निकाला जाए, आपके लिए कोई पीसफुल सॉल्यूशन निकाला जाए, ठीक है? आपसे कोई वादा करना चाहते हैं, ऐसा देख रहे हैं कि ये कोई जो मनमुटाव आपके आपके इनके बीच में चल रहे हैं वो हमेशा जैसे कहते हैं ना एक रिपीटेशंस में होते जाते हैं। तो ये ये जो मनमुटाव है, ये जो जो कॉन्फ्लिक्ट वाली एनर्जी जो बार बार रिपीट होकर आपकी साइकिल के रूप में आपके जीवन में चल रही है, आप दोनों के जीवन में, तो ये चाहते हैं कि इसको परमानेंटली सॉर्ट आउट किया जाए, ठीक है? एक नया साइकिल ऐसा शुरू हो जहाँ पे आपका ये कॉन्फ्लिक्ट कभी बाद में दोबारा ये साइकिल रिपीट ना हो, ठीक है? ये आपसे एक ऐसा ही नया साइकिल शुरू करना चाहते हैं जिससे बहुत सी बातें जो है आपके इनके बीच में क्लियर हो, ठीक है? आ, इस मून पे डेफिनेटली बदलाव आएगा आपकी स्थिति परिस्थिति में, ठीक है? और वो बदलाव क्या होगा ये मूनोलॉजी से ही हम देखेंगे, ठीक है? आप डेक निकालूंगी मैं guys, wait a second. Okay, आपके लिए क्या मैसेज है मूनोलॉजी से देखेंगे। आपके रिश्ते में आगे क्या गाइडेंस आती है या क्या करना चाहिए आपको, चलिए देख लेते हैं थोड़े से कार्ड। ओके गाइस, मैं इसको यहाँ रखूँगी। ऑल राइट गाइस, तो आगे हम देखेंगे कि आपके इसके रिश्ते में आगे हो, होने क्या वाला है, ठीक है? यानी कि क्या होने वाला है आपके रिश्ते में आगे, कुछ गाइडेंस के रूप में हो सकता है, कुछ कुछ आपको क्या करना चाहिए आगे इस रिलेशनशिप के बारे में कुछ देख लेते हैं, क्योंकि मून की एनर्जी आज फुल मून है तो देख लेते हैं इस फुल मून के बाद क्या चेंजेस आ रहे हैं, क्या nearest future होगा आपके इस रिश्ते का। चलिए चेक कर लेते हैं। ओके, कुछ कार्ड्स लेना चाहूँगी। सबसे पहले है luck is on your side, यानी कि कुछ ना कुछ जैसे कहते हैं ना कि आप कुछ भी कर लें, आपके इंटेंशंस अगर सही है तो लक आपके साइड रहेगा, ठीक है? आप जिस इंटेंशंस के साथ इस इंसान के साथ आगे बढ़ोगी, अगर आपकी इंटेंशंस अच्छी है, वाकई में किसी को हर्ट करने वाली नहीं है, तो डेफिनेटली लक आपका साथ देगा। और मैंने देखिए, मुझे बार बार लग रहा था कि आपकी डेस्टाइन कनेक्शन है तो डेस्टनी वर्क करेगी आपके लिए, ऐसा मुझे यहाँ पे लगा। इसीलिए लक का कार्ड आया है कि ये कहीं ना कहीं आपका लक जो है साथ देगा, जिसके कारण आपकी सिचुएशन में आगे बहुत ज़्यादा चेंजेस आएंगे, ठीक है। आप जो भी सोचोगे वो हो गया, ठीक है। अब win win outcome is forecast, यानी कि कुछ ना कुछ मुझे ऐसे देखिए फुल मून की एनर्जी आगे, कोई लिब्रा है, कोई सेजिटेरियस हो सकता है, ठीक है। साइन मैंने और भी बताया, सेजिटेरियस मुझे स्ट्रांगली कोई लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपके लिए कोई ना कोई, जैसे फ्यूचर में, nearest future में आपके लिए कोई ना कोई विन विन सिचुएशन आएगी जहाँ पे आपको लगेगा कि जो आप चाहते थे वही हो रहा है, यानी कि कोई विश पूरी हो सकती है आपकी, ठीक है। तीसरा कार्ड हमारे पास है a time to give rather than take, यानी कि विर्गो कोई हो सकता है, न्यू मून की एनर्जी है। मुझे ऐसा लगता है कि आप जैसे आपको देखना पड़ेगा कि आप सामने वाले को क्या दे सकते हो, आप लेने की नहीं बल्कि देने की सोचोगे। मुझे ऐसा लगता है कि आपके रिलेशनशिप में आप दोनों एक दूसरे के लिए बहुत कुछ करोगे। अभी तक शायद वन साइडेड था, लेकिन एनर्जीज चेंज हो रही है, फुल मून के बाद इमोशंस हाई रहेंगे और कहीं ना कहीं आपके partner जो है आपके लिए जो अभी तक नहीं कर रहे थे वो करेंगे। कहीं ना कहीं आपकी कोई विश पूरी हो सकती है। लास्ट वन एक और कार्ड लेती हूँ मैं आपकी, आपका nearest future, you and your love ones are safe, यानी कि कहीं ना कहीं आप जिनके बारे में पूछ रहे हो उनके साथ जो भी लोग जुड़े हुए हैं या फिर आपकी सिचुएशन में आप जो है एक दूसरे के बारे में आप दोनों का जो लव है वो डेफिनेटली सेफ रहेगा, ठीक है। न्यू मून इन कैंसर का कार्ड है, डेफिनेटली कैंसर भी कोई हो सकता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे बॉटम वाले कार्ड की, ओके। आपकी main situation, it's time to take action, यानी कि आप Aries, new moon in Aries का कार्ड है, एरीज भी कोई हो सकता है। तो कहीं ना कहीं आप लोगों को इस टाइम एक्शन लेने की ज़रूरत है। अगर आप खुलकर बात नहीं कर रहे हो तो बात करने की ज़रूरत है। अगर आप किसी चीज़ का समाधान ढूंढना चाहते हो तो भी आपको कन्वर्सेशन या बात करने की ज़रूरत है। तो खुलकर बात करना आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा इन दिनों nearest future, ठीक है। तो मैंने बहुत सारी एनर्जीज़ को बताया। अब बात कर लेते हैं कि जो आपके साइन दिखाई दे रहे थे उसमें से मैंने कुछ बताए हैं। इसके अलावा मुझे टॉरस, कोई वर्गो, कोई सेजिटेरियस, कोई लियो, एक्वेरियस, वर्गो मैंने बोल ही दिया, ठीक है। तो एरीज भी, ठीक है। ये मुझे स्टार साइन दिखे हैं। इसके अलावा जेमिनाई और लिब्रा भी दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ये स्टार साइन नहीं भी आते हैं आपकी रीडिंग में तो कोई दिक्कत नहीं है, ये general reading है और बिल्कुल सभी के लिए जो भी दर्शक देख रहे हैं, ठीक है। तो आपको कुछ भी कनेक्टिविटी फील होती है इस न्यू मून के एनर्जीज़ में, आपको लगता है कि वाकई में ऐसे इमोशंस हैं, आपकी कोई सिचुएशन मिलती है, तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मेरा वेट कीजिए, मैं ज़रूर मिलूंगी। Thank you so much guys, bye bye. अभी तक के लिए बस इतना ही।